हस्तांतरन भुक्तान ये शब्द economics मतलब अर्थशात्र में बहुत जादा famous है इसको English में transfer payment बोला जाता है अब हम इसकी परिभाशा देखते हैं ऐसे सरकारी वे जिसके बदले में सरकार या राज को किसी वस्तु या सेवा की प्राप्ति नहीं होती है उन्हें ही हस्तांतरन भ payments को add नहीं करते हैं आए हम example देखते हैं जैसे कि कर्वसूली पर होने वाला वे जो कर्वसूली के समय सरकार भुक्तान करती है payment करते है वो वापस नहीं आता वो transfer payment होता है और इसी तरह बेरुजगारी भत्ते पर हुआ वे ये भी transfer payment होता है